एर इंडिया अपनी नई उड़ान भरने को तयार है नई लोगों के साथ एरक्राफ्ट की डी ब्रांटिंग की गई है टाटा समू के स्वामित्त वाली एर इंडिया एक्स्प्रिस ने बुधवार को अपनी नई ब्रांट आइडेंटिटी और मेकोवर का अनाफरण किया जिसमें मुख्य रूप से नारंगी और फिरोजी टंग शामिल किये गए है ओरेंज एर लाइन के उत्साह और ब्रांट मुल्यों का प्रतीक है फिरोजी समवेद शीलता का प्रतीक है मुंबई से आई एर इंडिया की रीब्रांटिंग इवेंट की तस्पीरों में देखा जा सकता है कीसे देखने कितने लोग पहुँचे हैं बताया जा रहा है की रीब्रांटिंग एरक्राफ्ट की महत्रकांग्शी, विकास और परिवर्दन यात्रा में एक नए चरण का प्रतीक है एरलाइन के अनुसार पहले नए बोईंग 737-8 विमान की वेश भूशा बंधनी टेक्स्टाइल डिजाइन से प्रिरित थी लेकिन अब आनी वाले दिनों में शामिल किये जा रहे आगामी विमानों में अजरख, पटोला, कांची वरम, कलमकारी, आदिस सहित अन्य पारंपरिक पैटर्न से प्रिरित डिसाइन होगे जो भारत की कलात्मक विविधता को प्रदर्शत करेंगे, विमान द्वारा भारतीय संस्कृती को प्रदर्शत करते देखना काफी बहतरीन होगा